हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ panner do pyazza की RECEPIE एकदम ढाबे के स्टाइल में, जो तंदूरी रोटी के साथ हम खाते हैं ना, बस उसी की RECEPIE शेयर की है। तो चलिए इसे देख लेते हैं कैसे बनाना है। तो गरम तेल करके उसमें मैंने तेज़पत्ता, खड़ी धनिया और फिर थोड़ा सा लौंग और इलायची डाला है। थोड़ा सा जीरा चटकने देंगे। उसके बाद ये देखिए मैंने दो बड़े प्याज और दो टमाटर काट लिए हैं और उसे डाल देंगे और साथ ही साथ एक बड़ी चम्मच मूंगफली और एक चम्मच काजू को लेके अच्छे से हमें इस मसाले को पकाना है। बस इतना पकाना है कि जो हमारा टमाटर और प्याज और काजू का जो है वो सॉफ्ट हो जाए। इधर जब तक ग्रेवी सॉफ्ट हम कर रहे हैं तब तक इधर दूसरे गैस पे मैं पनीर के क्यूब्स को फ्राई कर लूँगी। तो इधर मैंने तवा ले लिया है और तवे पे मैं पनीर के क्यूब्स को काट लिया है। मनपसंद आकार आप काट लें, छोटे या बड़े। मैंने मीडियम आकार का क्यूब्स काटा है और उसमें अब डाल देंगे कुछ मसाले। तो जैसे मैंने थोड़ी सी उसमें लाल मिर्ची डाल दी है और थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है बस कलर के लिए, और हल्का सा थोड़ा सा काला नमक डाल दिया है। बस सौटे करना है कि अच्छा सा हल्का सा कलर आ जाए और दोनों तरफ से पनीर जो है हमारा सिक जाए तो बहुत अच्छा लगता है हमारी सब्जी में। तो इधर देखिए फ्रेंड्स, एक से दो मिनट में ये पनीर एकदम तल के तैयार हो जाएगा। और ये देखिए नमक डालने की वजह से बहुत जल्दी ही पूरा टमाटर और प्याज गल गया है। बस इसका फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा करके हमें मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेना है। इधर देखिए पनीर के क्यूब्स पे भी हल्का हल्का ब्राउन पैचेस आने लगे हैं। तो बस स्टेज पे पनीर निकाल के गर्म पानी में डाल देंगे। अब इसी तवे पे हमें थोड़ा सा तेल और डालना है और ये शिमला मिर्च और प्याज को मैंने और चार भाग में काट के और उसके पतले पतले क्यूब्स निकाल लिए हैं और शिमला मिर्च को भी मैंने पतला पतला काट लिया है। प्याज को ज़्यादा बारीक नहीं काटना है, बस ऐसे ही छिलके निकाल के क्यूब्स में एक एक करके सारी परत निकाल लेंगे। तो इसमें मैंने तीन बड़े प्याज का इस्तेमाल किया है और एक शिमला मिर्च लिए, क्योंकि panner do pyazza बन रहा है तो इसमें प्याज की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रहेगी। और इधर फ्रेंड्स एक से दो मिनट तक हमें इसे पकाना है। सिर्फ हमें टॉस करना है, इसे ज़्यादा नहीं पकाना। और एक से दो मिनट में आप देखेंगे प्याज सॉफ्ट हो जाएगी। बस इसी स्टेज पे हमें फ्लेम बंद कर लेना है और इसे साइड में रख देंगे। और अब बारी आती है, अब मिक्सचर हमारा ठंडा हो चुका था तो इसकी ग्रेवी बना लेंगे। और अब कढ़ाई गरम करके अब सब्जी बनाते हैं। तो इधर देखिए मैंने कढ़ाई गरम करके इसमें हरे मटर को मैंने डाला है और ये फ्रोज़न मटर नहीं है, फ्रेश मटर है। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, पर मैं फ्लेवर बढ़ाने के लिए थोड़ा इसमें मटर डाल दी हूँ। और अपना ये काजू और टमाटर प्याज का पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट डालने के बाद इसे अच्छे से पकाना है और तब तक पकाना है जब तक मसाला में से तेल अलग हमें दिखने न लगे, क्योंकि मसाला जितना ही अच्छा भुनेगा फ्रेंड्स उतना ही ये टेस्टी सब्जी बनके तैयार होगी। तो इधर देखिए मिक्सी में जो पानी लगा था उसे भी मैंने अच्छे से इसमें डाल लिया है और मसाला पकाने में कम से कम दस से पंद्रह मिनट हो लगते हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें मसाला पकाना है ताकि जो मसाला है हमारा जले नहीं।
अब देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे पाउडर मसाले। तो एक बड़ी चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है, थोड़ी सी मैं हल्दी डाल रही हूँ इसमें, और एक बड़ी चम्मच इसमें हम गरम मसाला डालेंगे। एक चम्मच मैंने इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है और थोड़ा सा सब्जी मसाला डालेंगे। और आखिरी में हम थोड़ा सा पनीर मसाला डाल के किंग, किचन किंग का अपनी ग्रेवी को अच्छे से पका लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं पास से दिखाती हूँ, ग्रेवी ने कितना अच्छा अपना कलर छोड़ दिया है और इसे भूनते दस से पंद्रह मिनट भी हो चुके हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे और अब इसमें जो हमने सब्जियों को टॉस करके रखा था उन सब्जियों को अब हम डाल देंगे। तो पहले मैं प्याज और शिमला मिर्च को डालूंगी इसमें और इसके साथ पका लूँगी। एक से दो मिनट इसे हम भूनेंगे प्याज और शिमला मिर्च के साथ। अब डाल देंगे फ्रेंड्स अपने पनीर के क्यूब्स। इसे मैं पानी में से निकाल के छान लिया है। इसे पनीर बहुत सॉफ्ट रहते हैं और पनीर के साथ अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो फ्रेंड्स इसे सूखा ऐसे भी खा सकते हैं, चटपटा बहुत लगता है। टिफ़िन लंच बॉक्स में अगर आपको देना है तो आप सूखे ही ऐसे दीजिए, बहुत अच्छा लगता है। पर मैं आज फ्रेंड्स ग्रेवी वाली बना रही हूँ तो आप अपने अकॉर्डिंग ग्रेवी डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें एक गिलास पानी का इस्तेमाल किया है और पानी डालने के बाद सिर्फ हमें पाँच मिनट इसे हाई फ्लेम पे कुक कर लेना है और बस अब ये गर्मा गर्म सब्जी हमारी रेडी है। तो पाँच मिनट बाद फ्रंट कुक करके मैंने इसे अलग से बर्तन में निकाल लिया है, क्योंकि मैं लोहे की कढ़ाई में बना रही थी तो ज़्यादा इस काला पड़ जाता है छोड़ने पे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्जी गर्मा गर्म बन के तैयार है, एकदम ढाबा स्टाइल। तो देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, जब भी आपका panner do pyaza खाने का मन करे तो आप बिल्कुल भी आप ढाबा ना जाइएगा, मेरे इस ट्रिक के साथ बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और ढाबा स्टाइल देने के लिए साथ ही साथ मैंने तंदूरी रोटी बनाई है और और सलाद में मैंने खीरा काटा है। दोस्तों अगर RECEPIE पसंद आई हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।